पब्लिक टीवी आपकी आवाद उत्तरप्रदेश के मुरदबाद जनपद में आम आदमी पार्टी के राज्य सबासान सत्परभारी उत्तरप्रदेश संजय सिंग ने मुरदबाद में गांधी जैनती के मौक्य पर गांधी मूर्ती पर माल्यार पड़ किया मीडिया से बात करते हुए संजय सिंग द्वारा कहा गया कि उत्तरप्रदेश में आम आदमी पार्टी के सरकार बनने के बाद सबी को मुफ्त 300 यूनिट बिजली जी जाएगी जिसे आम आदमी के उपर पड़ रहे भार को कुछ कम करने के लिए आम आदमी पार्टी काम करेग जल से जल उत्तरप्रदेश में सारी ववेस्थां बहतर कर दी जाएगी आम आदमी पार्टी सिर्फ विकास के मुद्दे पर चुनाव लड़ेगी और चुनाव जीतेगी संजे सिंग ने गांदी जैनती के मौके पर मुरदबाद पहुँचकर गांदी इसमारक पर जाकर गांदी मूर्ती पर माल लारपन गया और उसके बाद मीडिया से मुखादिब हुए उन्होंने 2022 में विधामसभा चुनाव में आमादी पार्टी के उत्तर प्रिदेश में सरकार बनने के बाद 300 यूनियूर तक बिजली बिलकुल फ्री दिये जाने की बात कही महत्मा गांधी और स्वर्गी लाल बहादूर सास्त्री जी की जैनती पर हम सब लोगों ने गांधी स्मारक पर आकर बापू के प्रती अपनी स्वर्धांजली अर्पित की एक्ता का भाई चारे का अमन का चैन का संकल्प लिया और उत्तर प्रदेश को बदहाली से मुक्त कराने के लिए नफरत की राजनीती से मुक्त कराने के लिए जाती धर्म के जगणों से मुक्त कराने के लिए मुद्दो की राजनीती को आज हम लोग पूरे प्रदेश के अंदर सुरुवात कर रहे हैं पहली सुरुवात है 300 यूनिट बिजली फ्री और पुराने बकाया बिल माफ जैसे ही सरकार बनेगी 24 घंटे के अंदर 300 यूनिट बिजली फ्री की जाएगी और पुराने जितने भी बिजली के बिल बकाया हैं वो सारे बकाया बिलों की होली का जलाने का ताम उत्तर प्रदेश की जनता के साथ मिलके आम आदमी पार्टी का एक एक कारिकर्टा करेगा हम पुराने बकाया बिल माफ करेंगे और पुराने बकाया बिलों की होलिका जलाई जाएगी दूसरा 24 घंटे बिजली देना सुनिश्चित करेंगे तीसरा किसानों को मुप्त में बिजली दी जाएगी कि किसान पहले से ही तमाम तरीके के बोज से दबा हुआ है और अगर हम लोगों की सरकार को बनाने का मौका इस प्रदेश की जनता देती है तो हम किसानों को भी मुख्त बिजली देंगे तो आज 300 यूनिट मुख्त बिजली केजरीवाल का पहला वादा उत्तर प्रदेश की जनता के साथ इस अभ्यान की शुरुआत हम लोग गांधी जैनती पर कर रहे हैं